नमस्कार, मैं हूं Pawan Tyagi. एक वीडियो वायरल हुआ जिसमें दिखाई दिया कि जो Bollywood का बड़ा हीरो है Salman Khan, Mumbai airport पर बाहर जाने के लिए कहीं वो सिक्योरिटी चेक लाइन को छोड़कर नियमों को ताक पे रख के डायरेक्ट एंट्री करने की कोशिश में था। तभी CISF के एक इंस्पेक्टर ने उनको रोका और कहा कि आप आम आदमी जैसे चेकिंग कराते हुए आ रहे हैं, इस तरह से आइए। उसके बाद Salman Khan झेपे हुए से उस लाइन में आए। इसको लेकर वीडियो वायरल हुआ और लोगों ने उस CISF के अधिकारी की सराहना की जिसका नाम एएसआई सोमनाथ मोहंती के नाम से जाना जाता है। एएसआई सोमनाथ मोहंती की तारीफ हुई और लोगों ने कहा कि ये नेता और अभिनेता इस तरह के नियमों को ताक पे रखते हुए वीआईपी एंट्री करते हैं, जिसके कारण सुरक्षा को भी खतरा होता है। और Salman Khan कोई देश में बहुत बड़ा देशभक्त नहीं है, इसके ऊपर नेपोटिज्म का आरोप लग चुका है। सुशांत सिंह राजपूत के मर्डर के मुद्दे में अभी भी रहस्य में है हालांकि, लेकिन ज्यादातर लोगों का मानना है कि वो हत्या हुई, दिशा सालियान की हत्या हुई। और इन सारे मामलों में एक नया नाम सामने आया था, एक नया शब्द सामने आया था, नेपोटिज्म। ये नेपोटिज्म शब्द सामने आया था और Bollywood के कई लोगों ने उस टाइम पे ये कहा था कि ये जो Salman Khan है ये ही पूरे Bollywood को चलाता है, ये जिस तरह से चाहे Bollywood में होता है, किसी को फिल्म दिलाना नहीं दिलाना, उसका अपमान करना या मान रखना, ये सारा काम तय करता है Salman Khan यानी खान बंधु। और ये आरोप उस समय कंगना रनौत ने लगाए थे और कंगना रनौत ने खुलासा करते हुए ये कहा था कि एक बहुत बड़ा गिरोह Bollywood के अंदर पनप रहा है जो नशे का कारोबार करता है और वहां जो उनके रंग में रंग जाए उसको टिकने दिया जाता है, उसके अलावा वहां किसी को टिकने नहीं दिया जाता। और जिहादी मानसिकता के लोगों का पूरा होल्ड उस Bollywood पर है। जैसा कि हम सुनते आए थे कि एक डॉन है और वो डॉन इसमें सारी इंटरफेयर करता है। ये कंगना रनौत ने जब खुलासा किया, इसके बाद एक के बाद एक कई Bollywood कलाकारों ने यह खुलासा किया था कि Salman Khan सारे जितने भी Bollywood में अंदर गैंग चलते हैं, चाहे वो फिल्म दिलाना, फिल्म नहीं दिलाना, अवार्ड दिलाना नहीं दिलाना, फिल्म में काम करना कि नहीं करना, और ऐसी भी कुछ वीडियो आई थी जिसमें डायरेक्ट कुछ फिल्मों में काम करने वाली हीरोइनों ने आरोप लगाया था कि किस तरह से Salman Khan ने उनकी जिंदगी बर्बाद कर दी क्योंकि उन्होंने Salman Khan का कहना नहीं माना। सुशांत सिंह राजपूत के मुद्दे में भी ये चीजें आई थी कि आखिरकार Bollywood के अंदर कुछ ऐसा चल रहा है, नशे का कारोबार, उसमें लोगों को डुबाया जाता है, लत लगाई जाती है। सुशांत सिंह राजपूत जो एक वैज्ञानिक बनना चाहता था उसको भी नशे की लत लगाई गई। किस तरह से उसके मामले में हमने देखा कि ईडी ने और उसमें एनसीबी ने कार्रवाई की, बहुत सारे लोगों की गिरफ्तारी हुई, लेकिन सब ये जानना चाहते थे और सबका एक अंदर से इच्छा थी कि यदि Salman Khan का भी इससे कुछ जुड़ाव है, Salman Khan के भी तार यदि जुड़ते हैं तो वहां भी कार्रवाई होनी चाहिए, Salman Khan के खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए। देश में एक माहौल बना था और तब से आपको बता दूं, देशवासियों के दिमाग और दिल से ये Bollywood का भूत उतरा और इतना उतरा कि लोगों ने मांग की कि ये जो Bollywood का फिल्म सिटी है ये ट्रांसफर होके यूपी में आ जाए। बहुत सारे लोगों ने मांग की। राजू श्रीवास्तव जो कि टीवी और फिल्म के कलाकार रहे हैं, रवि किशन जो कि Bollywood में भी काम करते हैं और भोजपुरी फिल्में बनाते हैं, उनके निगरानी में Yogi जी से एक डेलीगेशन मिला था Bollywood का और उन्होंने कहा था कि जो Maharashtra के अंदर ये Bollywood है इसमें बिल्कुल भी काम करना सुरक्षित नहीं है, क्योंकि यहां नशे का कारोबार चल रहा है, यहां डॉन की चलती है, यहां खान बंधुओं की दादागिरी चलती है और इसलिए साफ माहौल में कोई भी अच्छा व्यक्ति यहां Bollywood में ना तो फिल्म बना पा रहा है, ना उसे फिल्में दी जा रही हैं और फिल्में उसी को मिलती हैं जिसमें ये खान बंधु का इंटरफेयर हो जाए या उनसे वो मिल जाए। इसके बाद Yogi जी ने उनको आदेश दिया था, आश्वासन दिया था और उस पर कार्रवाई शुरू हो गई है। ग्रेटर नोएडा में वो जगह चिन्हित कर ली गई है। भविष्य में क्या होगा ये तो भविष्य बताएगा, लेकिन इस सारी घटना से ये जो स्टार बने घूमते थे, कोई Salman Khan को दबंग खान कहता था, कोई कहता था साहब सलमान भाई है ये, तो ये भाईगिरी इनकी एक एएसआई ने उतार दी और एयरपोर्ट में ऐसी उतारी कि उसने जता दिया कि बेटा नियम सबके लिए बराबर है। अब वो टाइम चला गया। और Salman Khan का यदि आप वीडियो देखेंगे वो एंट्री करते हुए, तो आपको दिखाई देगा उस वीडियो में कि ये गाड़ी से उतरते हैं तो मुंह पे मास्क है, लेकिन जब ये एंट्री गेट के पास आने लगते हैं तो ये मुंह का मास्क जानबूझ के हटाते हैं। इनको लगता है कि शायद ये मेरे को सुरक्षा जो कर्मी हैं, अर्धसैनिक बल के लोग हैं, CISF के, ये नहीं पहचाने होंगे, इसलिए कह रहे होंगे साइड से आओ, मैं इन्हें मुंह उतार के दिखाऊंगा तो ये कहेंगे अरे ये तो दबंग खान है भाई, इसके साथ सेल्फी लो, और सेल्फी लेने के लिए दौड़ेंगे जैसा कि पहले होता था। और ये बिना सिक्योरिटी के चेक कराए एंटर कर जाएंगे और इनके साथ जो भी लोग हैं वो भी एंट्री कर जाएंगे। और इसके लिए हवाई अड्डे में यदि कोई बिना चेकिंग के जाए, ये तो देश के लिए, सुरक्षा के लिए खतरा है भाई। आम आदमी कोई भी जाए, उसकी एक एक चेकिंग होती है, कोई हथियार तो नहीं है, कोई आपत्तिजनक वस्तु तो नहीं है। तो क्या Bollywood के लोग हमारे देश के नियम कायदे कानून से ऊपर हैं? इनकी चेकिंग क्यों ना हो? लेकिन इनकी आदत खराब की गई, इनकी हवा बनाई गई, और देश में कैसी इनकी हवा बनाई जाती है उसका एक उदाहरण देखिए कि जिस CISF के एएसआई सोमनाथ मोहंती ने इनाम लेने वाला काम किया कि उसने Salman Khan को एक सेलिब्रिटी के तौर पर ट्रीट नहीं किया, उसने एक आम आदमी के तौर पर ट्रीट करते हुए उन्हें कहा कि आप भी आम आदमी की तरह चेकिंग कराने के बाद ही अंदर एंट्री करेंगे। उस व्यक्ति को CISF ने इनाम दिया कि आपने बहुत अच्छी ड्यूटी निभाई, आप अपने कर्तव्यों का पालन कर रहे हैं, चाहे वो व्यक्ति कोई भी क्यों ना हो, और इसके लिए इनाम दिया गया। लेकिन आप देखिए कि वो मीडिया में कैसी खबरें चलाई गई, सारा मीडिया आप समझ लीजिए Bollywood की मानसिकता से और इन खान बंधुओं के चापलूसी में किस कदर बिकाऊ है या गिरा हुआ है कि सारा मीडिया ने एक झूठ खबर फैलाई। और खबर यह थी कि ये जो CISF का अधिकारी था मोहिंती, जिसने Salman Khan को नियम का पाठ पढ़ाया, इसका मोबाइल फोन जब्त कर लिया गया है। यानी ये जताने की कोशिश की उस वीडियो के जरिए Salman Khan की, इनको लगा बेइज्जती हो रही है, तो Salman Khan के जो मैनेजर हैं, जो अभी तक उसकी इमेज बनाते हैं दबंग खान की, उन लोगों के पेट में दर्द हुआ कि ये तो Salman Khan की भाई पूरे देश और दुनिया में बेइज्जती हो गई कि भाई India में अब वो एयरपोर्ट में एंट्री करेगा तो चेकिंग होगी। हो सकता है इससे एक मैसेज जाए कि भैया अब तो चेकिंग होगी, अब उसको आम आदमी माना जा रहा है, अब रेड पिट गई, अब कोई फिल्में भी देखता नहीं है। ये दबंग खान एक साल से ऊपर हो गया, कितनी फिल्में आती जाएंगी कोई देखेगा नहीं। अभी आ जाए तीसरी एक और आने वाली है कोई जिसकी शूटिंग के लिए बाहर जा रहे थे। अब देश का मिजाज बदल चुका है, अब देश ने तय कर दिया है कि जो देशभक्त होंगे, देशभक्त की बात करेंगे, देश हित की बात करेंगे, उनकी फिल्में देखेंगे, उनकी फिल्में चलेंगी। बाकियों की कोई फिल्में अगर देखने वाला हो तो वो जिहादी मानसिकता वाला कोई देखे तो देखे, देशभक्त लोग नहीं देखेंगे। और इस बदलाव से ये सब बेचैन हैं कि ये क्या हो गया, लेकिन ये देश बदल गया है। और देश में जब ये मैसेज गया और वो वीडियो वायरल हुई तो Salman Khan के मैनेजरों को लगा यार ये तो बहुत बेइज्जती हो गई, ये दबंग खान तो ये चूहा खान हो गया कि भाई इसको आम आदमी की तरह चेकिंग में लाया जा रहा है। तो उन्होंने मीडिया को मैनेज किया, और किस तरह से मीडिया मैनेज होता है इसका जीता जागता उदाहरण देखिए कि मैंने जितने अखबार देखे, मैंने जितने टीवी चैनल की वेबसाइट देखी, सब पे एक News चल रही है कि भाई वो जो CISF के सोमनाथ मोहंती थे, जिस अधिकारी ने Salman Khan को चेकिंग के लिए टोका और रोका, उसका फोन जब्त कर लिया है CISF ने, क्योंकि आपने मीडिया से बात करी, जबकि उन्होंने मीडिया से कोई बात नहीं करी, फोन कोई जब्त नहीं हुआ। और अभी इस News में भी आप साइड में देखेंगे ट्वीट चल रहा है, तो CISF के ऑफिशियल ट्वीट करके फिर अधिकारियों ने बताया कि ये जो खबरें चल रही हैं ये फ्रॉड हैं, फर्जी हैं, ये केवल Salman Khan को दबंग खान बनाने के लिए ये फर्जी मीडिया का सहारा लिया गया है, मैनेज किया गया है मीडिया को, जबकि CISF ने अपने अधिकारी को इनाम दिया है, उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं बनती, क्योंकि देश में यदि इस तरह के सुरक्षा बल के लोग होंगे कि जो सबको एक कायदे से नियम से मानते होंगे, उनको वास्तव में इनाम मिलना चाहिए। और आपको बताऊं, इस बात को जब फैलाया गया था फर्जी मीडिया द्वारा, जितने मीडिया वाले थे जो बिकाऊ हैं Bollywood के लोग, मतलब उनके हाथों बिकाऊ थे, सबको गुस्सा आया कि यार एक आदमी ने अच्छा काम किया, ये क्या किया CISF ने। Modi जी को लोग ट्वीट करने लगे, Amit Shah को लोग ट्वीट करने लगे कि भाई Modi शासन में भी यदि देशभक्त लोगों को परेशान किया जाएगा कि एक Salman Khan को अगर एयरपोर्ट पे नियम सिखाया गया है, इसके लिए उसको सजा दी जा रही है, उसका फोन जब्त कर लिया, ये तो गलत है। लोगों ने जब ट्वीट किया, CISF को मैदान में आना पड़ा। और अब खुशी की बात है कि झूठ का खुलासा हो गया है। CISF ने ट्वीट करके बाकायदा जानकारी दी है पीआईबी के हवाले से कि ये खबर झूठी है। जो सोमनाथ मोहंती हैं CISF के एएसआई, उनको CISF ने इनाम दिया है। वाकई में उनको सल्यूट करना चाहिए ऐसे अर्धसैनिक बलों के लोगों को और सेना के बलों को, सेना के लोगों को जो अपने नियम का निर्वाह करते हुए ड्यूटी पालन करते हैं। और ये जो अभी तक के फर्जी दबंग बने हुए हैं, दबंग कौन है? असली दबंग तो CISF के जवान हैं, असली दबंग तो देश के सेना के जवान हैं, असली दबंग तो वो पुलिस वाले हैं जो अपराधियों के खिलाफ कार्रवाई करते हैं। लेकिन हमारे यहां मीडिया ने इन फर्जी लोगों को, उनको हाईलाइट करके ऐसा कर दिया है कि लोग, आज का युवा उनको फॉलो करने लगा। और इसीलिए देश का युवा आज सेना के बजाय टिकटॉक पे गाने गा रहा है या तो डांस कर रहा है। तो ट्रेंड चेंज करना पड़ेगा, देशभक्ति लोगों को सिखानी पड़ेगी। और इसके लिए CISF के एएसआई सोमनाथ मोहंती का बहुत बहुत धन्यवाद, हजारों सल्यूट। वंदे मातरम।